हाई गाईज, वेलकम बेक टू माई चैनल, एलपी ब्यूटी चैनल मैं आप लोगा स्वागत करती हूँ और मैं हूँ पृति वारी और आज मैं आप लोगों अपना नापे सेव का वीडियो दिखाने वाली हूँ, पुरा एंट टेक वीडियो देखेगा, अच्छे से मेरा फ तो उससे क्या होता है कि आपका एक से दो दिन में आपकी हैस दुबारा गुरू करने लग जाएंगे और फिर वो जब दुबारा गुरू करते हैं तो बहुत ही अजीब सा इरिटेटिंग सा होगा आपको कि वो छोड़े-छोड़े चुबने से लग जाते हैं और अगर यूँ से इरिटेटिंग ने होगी तो आई होपाप लोगो मेरा वीडियो पसंद आए और अच्छा लगे तो लाइक पीजएगा और ज्यादर-शेयर कीजएगा और वीडियो को शाप्सक्राइट कर लिजए वीडियो को लाइक और सेयर करना मत भूलेगा मुझे सपोर्ट तो चलिए वीडियो स्टाट करते हैं, मेरा फाइनल लोग देखने के लिए वीडियो अंट तक जरूर देखिएगा ओके तो सबाज नापर सेट करवाने वाली हूं वैकसिंग के जरीए तो पहले यहां से स्टूरेन्ट है यही मेरा यह के से आपको करने हैं इस तछी नापर स तो यह आराम रण से करें और मैं भी स्लोली स्लोली वीडियो अप्लाउट करनी थाकि आप लोग को अच्छे से समझ में आ जाए इसके लिए तो इस तरी के से आपको पहले एक लाइन से ड्रो कर लेनी है लाइन बना लेनी है जितने हेर्स रिमूब करने हैं उसके तर तक अच्छी क्लीन लाइन ना दिख जाये उस तब तक आपको नहीं बनाना है तो यहां से अभी जितने एक्स्ट्रा एयर से लॉंग है उनको कट कर लेंगे अच्छी से कट करके फिर से लाइन बना लेंगे कि अच्छी से लाइन निकली है या नहीं उसके बार हम लोग वैक्सिंग करना सुदू करेंगे आपर तो फर्स टाइम अगर आप वैक्स कराते हैं तो थोड़ा सा दर्द होगा आपको तो प्लीज उसको सह लीजेगा अगर मतलब बिल्कुल डर्द नहीं साना जाते हैं तो थोड़ा आपको बदफ को स्कीन के रगड़ लेजेगा उसके बाद रैक्सिंग करेंगे तो थोड़ा कम दर्द होगा आपको तो यह हल्किसी लाइन रहे गई थी तो इसको भी निकाल लेने हैं आपके तो यह यह के पास ज चली स्टाट करते हैं विजो यह निकले वेया से इनको भी कट कर लेता हैं जाए तो अभी वेक्सिंग सुदू करेंगे तो वेक्सिंग करने के लिए सबसे पहले आपको पाउडर लगाना चाली भी होता है तो पहले आप जाज इतने हेस रिमूव करने आप फिर पाउडर लगा लिजी अच्छे से कोई भी पाउडर आप यूज कर सकते हैं मैं इनको समझा ली थी कि इधर कर एक से लगा रहा है पहले यह सेट कर कर दी हैं तो यहां पर हम लोग पहले पाउडर लगा लेंगे अब ही स्टार्ट करेंगे तो अभी वैक्स लगा रहे हैं पर मैं कोल्ड वैक्स ले रहे हैं हनी और हनी का मिक्स रही है है हनी और अलोवेरा जल का तो इस तरीके से आपको वैक्सिंग पहले लगा लेनी है और अच्छी से पूरे बाल को कवर कर लेना है ओकी आई होपास लोगों समझ में आ रहा हो गाई तो इस तरीके से लगाना है रेक्स रहे हैं हमको नीचे कर लीचे इस तरीके से अच्छे से लेक्स को लगा लेना है यह देखिए ऑर यह fixing स्टाट करेंगे तो ऐसे लगा चुके अब एकश्ट्ीप लगाएंगे वेक्से रिआखं गो जो मेरा बनाइती उसके नीचे से आपको wax strip चिपकानी है और इस तरीके से अच्छे से रब करना है इस साइड में आपके hair की ग्रोथ है उसी साइड में आपको रब करना है और अच्छे से चिपका लेना है wax strip को फर्स्ट ताइम है तो आपका एक बार खीचने से हो सकता है कि ना निकल wax hair निकल जाना चाहिए कभी-कभी नहीं भी निकलता है ज्यादा हाड होगा तो तो यहां भी मेरा नहीं निकलेगा तो दो-तीन बार करकर के इस स्टुदेंट लोग निकालेगी तो यह अच्छे से चिपका देना है उसके बाद से आपको कीचना है तो यह अच्छे बख चुका है और अभी में खाड़ के दिखाते हैं आप लोग को नीचे से स्कीन को खीचना है ऐसे और अभी खीचने नहीं तो इस तरी के से आपको अच्छे से गछार दकलते हुए और और पिर इस तरी के से chals कि एक बार में नहीं उखड़ा यहां पर चिपका चिपका के उखाड लेंगे थोड़ा थोड़ा जिख सकते गर्दन पर कितने बाल गिरे में जो हमने कट किया था उसको तो फिससे हम लोग एक बार एक्स लगा ले रहे हैं पुरा यह की पास देखिए के भी हेर्स को रिमोग करना है तो इस तरहीं कि जैंगे पुरा फाइनल लुक देखने के लिए वीडियो एंड तर देखे हैं गाई तो अच्छे से चिपकाते हुए सारे हेर्स को रिमोग करें देखेदे करके आराम से करिएगा दर्द बहुत ज्यादा होता है इसमें तो आराम दर्द से करिए और जब आपका वैक्सिन कंप्लीट हो जाए तो बरफ से इस एरिया को बरफ से बरफ लगा दीजी आईस और उसके बास से आप कोई मोस्टराइजर कोई करिंग लगा तो यह हो गया अब हम इसको खाड़ के दिखाते हैं यह देखें एक बार में नहीं हो रहा है काफी प्राव्रम हो रहा है तो लेकिन अगर आपके से रिंग कराते हैं तो उसका कोई फायदा ने उससे अच्छा पैसे छोड़ती चीए अगर आपको नापी से उक्राइन तो से ही कराई उससे अच्छी रहती है और साफ्ट स्मूथ रहती है से रिंग वाले से क्या होता है दो चाह दिन में आपकी हेर दुबारा से ग्रोव करने लग जाती है क्या है मैं तो दुदफिद दूए कि मत ही कराइगी मुझे विख काफी लोगों ने बोला कि मैं न पर ओंपर अ परह इस से मैं किरा हूं था अ नहीं कराती है अगर मतलब रिक्वेस्टन या फिर रिक्वेस्ट नहीं होता तो तो यह हुग गया इदर का अभी सेड वाला भी करेंगे हम लोग रिमों तो अच्छे से इदर भी वेक्सिंग लगानी है तो गारेज भी बीच ने वीडियो कट हो जागा क्योंकि बैटरी लो हो गई थी लेकिन फाइनल लुक मैंने दिखाया हुआ बाद में तो देख लिजेगा इतनी लाइन जितनी डो करके इतनी मैं है रिमों करके दिखाऊंगे आप लोग को पूरा ओके तो अभी हम इस साइट भी वेक्स लगाएंगे और धीर धीर करके सारे हैस को रिमों करेंगे जल्दी बाजी नहीं करना आराम राम से कीजेगा ओके तो यहां पर भी वेक्स लगा रहे हैं अभी जिते शेंट जीशनी में है तो इस साइट से आप उन से की कीई हए और यहांट मेरी शे से लगा रहा है है और फिर रिमूब करना होगे यह के पास वाले भी निकालने हैं तो उस पर भी हम लोग लगा ले रहे हैं और फिर वेक्स्ट्रिप लगाते हैं अच्छे से उपाड़ेंगे इसको रिमूब करेंगे यह उसको तो यह हो गया है अभी एक्स्ट्रिप लगाके और घार देते हैं इसको मतलब वादी दिनाओ कर लेते हैं यह उसको अच्छे से चिपका लेना है चिपकाना बहुत जूबी है ताकि लावा कस्टमर को पेनना हो इसके लिए इस तरीके से नेचे से स्कीन को खीचके और फिर उखाड़ना होगे यह देखे इदर का रिमूब हो गया फुरा कितना क्लीन दिख रहे हैं यह कितने ज्यादा है रिमूब हो गया है और अभी फिर दुबार से रेक्ष्रिप लगाके और थारे हेर्स पर रिमूब कर लीचे तो मेरा फाइनल लुक जोभी देखिएगा और मैं पूरा क्लीन करके दिखा देती हूं तो ये है मेरा फाइनल लुक कैसा लगा आप लोग को कमेंट करके जो भी बताएगा पुरा क्लीन होने के बाद इस तरीका के दिखा बीच में वीडियो कट हो गया तो पुरा एंड तक मैं दिखाती है आपको करते हुए बट बैटरी लोगाने को एसे फॉर्म बंद हो गया थ ये आपे सेव का वीडियो वह भी अपने सब्सक्राइबर के रिक्वेस्ट पर तो आई हूप अच्छा लगा हो वीडियो तो वीडियो को लाइक और सेयर चैनल को सब्सक्राइब जो ही कीजिएगा थेंक यू फो वाचिंग बाई गाईश टेक क्या मिलते नेक्स वीडियो में कुछ नया लेकित अब तक लिए बाई बाई टेक क्या अपना ध्यान दखिए और मुझे सपोर्ट का दरिये बाई